ईश्वर ने हमारे लिए चाँद बनाया है। मेरे दोस्त, सबसे पहले ये ट्रांसलेशन सॉल्व करने से पहले आपको लास्ट पोर्शन देखना चाहिए। है है तो मतलब ये प्रेजेंट, और प्रेजेंट को लिखने उसके बाद ये लिया, दिया, किया, गया, या का मात्रा आ गया तो वो प्रेजेंट परफेक्ट है। इसीलिए ईश्वर ने हमारे लिए चाँद बनाया, तो ये लिखने से पहले हमें सब्जेक्ट को पहले ध्यान में रखना पड़ेगा, कर्ता। तो ईश्वर ने बनाया है, जो काम को करता वही सब्जेक्ट होता है। तो गॉड हैज, क्योंकि ये प्रेजेंट परफेक्ट है तो इसीलिए हैज लगा। God has made the moon for us. तो इसी तरीके से हम पढ़ाने वाले हैं मेरे दोस्त पूरा ट्रांसलेशन आपको 90% चांस वाले पाँच vip क्वेश्चंस, पाँच vip ट्रांसलेशन। तो इसीलिए बने रहिए और तुरंत ही आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि और वीडियोस आने वाले हैं और जितने भी वीडियोस आगे अपलोड कर दिए हैं वो जाकर देख लें, काफ़ी हेल्प मिलेगा। सेवन वीडियोस का टारगेट है, उससे अबव भी हो सकता है, थोड़ा टेन तक जा सकता है। आप लोग देखकर जरूर सत्तर नंबर ला सकते हैं मेरे दोस्त। तो आइए शुरू करते हैं। तो आज का सीरीज चलेगा ट्रांसलेशन, इसमें चार नंबर आपको मिलने वाले हैं। सुनिए ध्यान से। <clears throat> कह रहा है ट्रांसलेशन ऑफ शॉर्ट पैसेज। ट्रांसलेशन का जो शॉर्ट पैसेज है from Hindi to English, Hindi से इंग्लिश में कन्वर्ट करना रहेगा आपको। चार सेंटेंसेस दिए जाएँगे, चार लाइन, मतलब चार सेंटेंस में चार वाक्य दिए जाएँगे आपको। तो आइए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हम पाँच आपको बताने वाले हैं, एक्सप्लेन करने वाले हैं अच्छे तरीके से। तो आइए फिर कह रहा है, हाँ ये तो आपने सुना, ईश्वर ने हमारे लिए चाँद बनाया है। God has made the moon for us, हमारे लिए। क्योंकि ये हैज क्यों लगा? क्योंकि मेरे दोस्त ये प्रेजेंट परफेक्ट है, इसीलिए हैज लगा हुआ है। और गॉड अकेला, इसीलिए God has made the moon. फिर फॉर अस, हमारे लिए। उसने सूर्य बनाया है। उसने मतलब वाह, उसने मतलब वाह। कुछ बच्चे उसने का लिख देंगे हिम, गलत हो जाएगा मेरे दोस्त, आपको लिखना ही। तो ही हैज, क्योंकि बनाया है, ये भी प्रेजेंट परफेक्ट है, तो he has made the sun, उसने सूर्य बनाया है। फिर कह रहा है आदमी घर बनाता है, आदमी घर बनाता है। ये देखिए किस टेंस से लिखा है, ता और हा। ता हा कहीं दिख जाए तो वो प्रेजेंट इंडेफिनिट है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का रूल आपको पता है कि देखिए यहाँ सबसे पहले subject, man makes the houses, makes houses. Makes क्यों लगा मेरे दोस्त? क्योंकि आदमी अकेला, इसीलिए यस एस लग जाता है जब सब्जेक्ट सिंगुलर होता है, अकेला होता है। द मैन मेक्स हाउसेस। फिर कह रहा है आदमी ने कंप्यूटर तथा परमाणु बम बनाया है। Man has made computer and atomic bomb. Man ने हैज मेड बनाया है, क्योंकि ये भी प्रेजेंट परफेक्ट है मेरे दोस्त। फिर कह रहा है मैन हैज मेड कंप्यूटर, आदमी ने कंप्यूटर बनाया है, एंड एटॉमिक बम, और परमाणु बम भी बनाया है। लिखा है बट, परंतु, परंतु का बट। कह रहा आदमी एक भी फूल नहीं बना सकता। कह रहा but man can not make a flower, लेकिन आदमी कैन नॉट नहीं मेक बना सकता ए फ्लावर, एक फूल भी नहीं बना सकता है। हमें ईश्वर की पूजा करनी चाहिए। लिखा है we should worship God, we मतलब हमें, शुड माने चाहिए, वर्शिप माने पूजा करना, गॉड मीन्स ईश्वर की, हमें ईश्वर की पूजा करनी चाहिए। तो इस तरीके से आइए अब दूसरा इंपॉर्टेंट, इसको दिमाग में आपके काफी बैठा होगा, अच्छी बात है। चलिए पहला ये है, दूसरा दूसरा आपका आता है यहाँ, ध्यान से देखिए मेरे दोस्त, ये सब इंपॉर्टेंट्स हैं, ये को <clears throat> ये सब समझ लेंगे तो काफ़ी आपको हेल्प मिलेगा। हम्म, देखिए कि किस तरीके से लिखना है, क्या लिखना है, तो ज़्यादा हेल्प मिलेगा आपको। देखिए लिखा, आगरा में प्रसिद्ध ऐतिहासिक इमारत ताजमहल है। कह रहा इन आगरा, आगरा में there is a famous historical building known as the Taj Mahal. क्योंकि जहां भी कोई भी सब्जेक्ट ऐसा दिखे ना कि जैसे कोई काम हो रहा हो, बस एज ए उनका जान लीजिए इंट्रोड्यूस कर दिया जा रहा हो, तो वहां देर का प्रयोग करते हैं। देखिए प्रसिद्ध ऐतिहासिक इमारत ताजमहल है, है मतलब ऐसा थोड़ी कि पैदा हो रहा है, निकल रहा है धीरे धीरे, थोड़ा छोटा है, नहीं, कह रहा है मतलब स्थापित है। तो इन आगरा देयर, जब कोई चीज ऐसे बता दिया जाए बस तो वहां देयर का यूज किया जाए। In Agra there is a famous historical building known, जाने जाते हैं। फिर कह रहा है जानते हो ये किससे लिखा गया है, बिल्डिंग नोन, ये पैसिव वॉइस से लिखा गया मेरे दोस्त, इसको बना लिया गया है सबसे पहले, और ये क्या कहते हैं ऑब्जेक्ट, फेमस हिस्टोरिकल बिल्डिंग को ऑब्जेक्ट बना लिया गया, नोन एज द ताजमहल, वो ताजमहल के रूप में जाना जाता है। फिर कह रहा है मुगल एम्परर, कह रहा है यहाँ देखो इसे मुगल सम्राट शाहजहां ने अपने पत्नी मुमताज की स्मृति में बनवाया था। कह रहा अब यहाँ आपको, आपको समझना है मेरे दोस्त, कह रहा था मतलब ये पास्ट है, क्या है, पास्ट है, और बनवाया था ये पास्ट परफेक्ट है, क्या है, पास्ट परफेक्ट। लेकिन कुछ लोग पास्ट इंडेफिनिट को भी इसी वे में लिख देते हैं, तो लेकिन सुनो इस तरीके, इसका दो तरीका लिखा जाता है, मुगल एम्परर और शाहजहां, सुनो Mughal emperor Shahjahan had built, ये भी लिखा जा सकता है, इसका ब्यूल्ट भी लिख देते हैं। तो मुगल एम्परर शाहजहां ब्यूल्ट बनाए, पास्ट इंडेफिनिट के माध्यम से ये अफर्मेटिव के रूल से सेकंड फॉर्म लगा दिया है, ब्यूल्ड होता बनाना, दूसरा है ब्यूल्ट बनवाए। इट, इसे इट क्यों लिखा, क्योंकि नॉन लिविंग थिंग्स जो है उनकी चीजों के लिए इट लगाया जाता है मेरे दोस्त, इसलिए it in the memory of his wife Mumtaz, कह रहा है यादगार में, याद में, मेमोरी मतलब याद, हम्म, स्मृति में, कह रहा है ऑफ his wife Mumtaz, Mumtaz की याद में उन्होंने बनवाया था। फिर कह रहा है क्या बनवाया था, महल। फिर आगे बात करते हैं, ताजमहल संसार की सर्वश्रेष्ठ इमारतों में से एक है। It is one of the best building, it is one of the best. कभी भी आप ताजमहल हो गया या कुतुब मीनार हो गया या और भी कोई बिल्डिंग्स हो गई या ऐतिहासिक इमारत की बात करेंगे तो मेरे दोस्त आप इट का प्रयोग करेंगे। ओके, हाँ, फिर आगे it is one of the best buildings of the world, यह भी, यह दुनिया की सबसे, संसार की सर्वश्रेष्ठ इमारतों में से it is one of the, बेस्ट कह रहा है दुनिया के सबसे one of the best building of the world, यह दुनिया के सबसे सर्वश्रेष्ठ इमारतों में से एक है। द पीपल फ्रॉम कह रहा है इसे देखने के लिए विश्व के कोने कोने से लोग आते हैं। The people from every nook, एक एक कोने से, हर एक कोने से, people from every nook and corner of the world, फिर कह रहा कम आते हैं टू विजिट देखने। और यह देखो ये प्रेजेंट इंडिफिनिट के रूल से लिखिए आप। देखिए क्यों लिखा गया है, देखिए यहाँ लिखा है कम, अगर देखिए ज्यादा लोग हैं इसीलिए जब ज्यादा हो तो प्लूरल, अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब जो है वर्ब में यस यस नहीं लगाते मेरे दोस्त, सीधे डायरेक्टली फर्स्ट फॉर्म ही लगा दिया जाता है, तो कम हो गया। इट टू विजिट इट, कह रहा है इसे घूमने के लिए आते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट था। फिर आगे बात करते हैं। <clears throat> हम्म, ये नब्बे परसेंट चांस है तो जरूर इसको देखिएगा। दो हो गया, दो, ये आपका रहा तीसरा, कहाँ गया <clears throat> यहाँ, हम्म, ये रहा तीसरा आपका। ध्यान सुनिए मेरे दोस्त, यहाँ कह रहा है वृक्ष हमारे देश की अमूल्य निधि है। कह रहा है trees are invaluable fund of our country. कह रहा है, अब देखिए ये है सिंपल प्रेजेंट इसे कहा जाता है। इज आर एम कहीं, जैसा हमने बचपन में बहुत पढ़ा, दिस इज ए कैट, हाँ this is a cat, that was a doctor, समझ समझ रहे हैं ना, ही वाज ए डॉक्टर। तो ये सब क्या है, ये सिंपल प्रेजेंट है, सिंपल पास्ट है, जिसमें कॉन्टिन्यूअस के हेल्पिंग वर्ब यूज होते हैं, जैसे is are am was were, ये कॉन्टिन्यूअस की ये यूज हुआ लेकिन आईएनजी नहीं लगा। कॉन्टिन्यूअस में आईएनजी आपने देखा होगा ना, सुना होगा, थोड़ा सा अगर जानकारी होगी तो इसमें नहीं लगा हुआ, क्योंकि ये सिंपल प्रेजेंट लिखा गया, बस इसे नॉर्मल बता दिया गया। वृक्ष हमारे लिए दे, हमारे देश की अमूल्य निधि है। Trees are invaluable fund of our country. Invaluable मतलब अमूल्य, फंड मतलब निधि, निधि मतलब संपत्ति, ऑफ आवर कंट्री हमारे देश की सबसे अमूल्य निधि है। फिर कह रहा है वृक्ष हमें केवल ईंधन व फल ही नहीं देते हैं, नहीं देते। फिर ध्यान सुनिए, trees not only supply us fuel and fruits. कह रहा है देखिए ये डायरेक्टली सिर्फ बात बातों के माध्यम से लिख दिया गया, इसीलिए इसको ऐसे बातों के माध्यम से भी लिख दिया, कोई रूल नहीं लगा हुआ है मेरे दोस्त, इसका रूल ही नहीं कहीं तो नॉट लगा दो सिर्फ, इसीलिए जब बात के माध्यम से लिख दो बात के माध्यम से कह दो। कह रहा है वृक्ष हमें केवल ईंधन व फल ही नहीं देते हैं। ध्यान सुनिए, trees not only supply, supply में देते हैं, अस मतलब हमें, फ्यूल मतलब ईंधन, एंड फ्रूट्स बट लेकिन आल्सो भी दे सप्लाई अस टिम्बर, वे हमें ईंधन भी देते हैं। वे हमें कह रहा है, हम्म, अरे ईंधन कह रहे हैं, इमारती लकड़ियां, टिम्बर मीन्स इमारती लकड़ियां, वे सिर्फ केवल ईंधन व फल ही नहीं देते बल्कि हमें इमारती लकड़ियां भी देते हैं। टिम्बर मीन्स इमारती लकड़ी। फिर कह रहा है हमें अधिक से अधिक पेड़ लगाना चाहिए, और चाहिए का रूल है बी शुड, शुड मतलब चाहिए होता है, बी शुड प्लांट माने पौधे लगाना, लगाना, पेड़ लगाना। कह रहा है ट्रीज माने पेड़ों को हमें ज्यादा से ज्यादा मोर एंड मोर, कह रहा हमें ज्यादा से ज्यादा पेड़ों को लगाने चाहिए, अधिक से अधिक पेड़ों को लगाने चाहिए, प्लांट मीन्स लगाना।
फिर आगे बात करते हैं मेरे दोस्त, अनावश्यक रूप से पेड़ों को नहीं काटना चाहिए। अनावश्यक मीन्स फालतू। कह रहा है tree should not be cut. ये किस रूल से लिखा गया है मेरे लाला? ये लिखा गया है आपका पैसिव वॉइस के रूल से, क्योंकि देखिए जब इसको बना दिया गया ऑब्जेक्ट, हाँ, तो इस ये हो जाएगा क्या, शुड नॉट बी कट. यहां हो गया शुड नॉट बी, शुड के साथ बी लग गया, तो यहां आप देख सकते हैं लिखा है tree should not be cut unnecessarily, मेरा अनावश्यक तो तरीके से, अननेसेसरली याद रख लीजिए, अननेसेसरी, हमें पेड़ों को अनावश्यक तरीके से नहीं काटना है। तो ये रहा इंपॉर्टेंट। अब चौथे नंबर पे चलते हैं, ये रहा <clears throat> आपका। फिर यहाँ देखिए, एक ईमानदार व्यक्ति सदैव सन, यहाँ देखिए, एक ईमानदार व्यक्ति हम्म, सदैव न्याय और, न्याय और सच्चाई के पथ का अनुसरण करता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, बार बार ये आता है, जानते हैं ये दो साल पहले आया था। फिर ये जानते हो अक्सर ये इसका रूल रहता है कि दो साल या तीन साल के अंदर में वही घुमा घुमा के दे देता है, इसीलिए अनसॉल्व सॉल्व करिए तो तीन सेट सॉल्व कर लीजिए, आपको जान लीजिए सत्तर साठ परसेंट आपको उसी में से मिल जाएगा मेरे दोस्त। मतलब आपको सात त्रिक, लेकिन सात त्रिक इक्कीस सेट आपको सॉल्व करना है, क्योंकि एक साल में सात सेट तैयार होते हैं और सात तीन साल का कर लेंगे तो सात त्रिक इक्कीस सेट आपको सॉल्व कर लेंगे तो आपको काफी हेल्प मिलेगा। तो सुनिए, एक ईमानदार व्यक्ति सदैव न्याय और सच्चाई के पथ का अनुसरण करता है। कह रहा एन ऑनेस्ट पर्सन, एक ईमानदार व्यक्ति ऑलवेज हमेशा फॉलोज अनुसरण करता है। क्यों? क्योंकि ये किस रूल से लिखा गया? ये प्रेजेंट इंडेफिनिट के रूल से लिखा गया है। हा और ता जहां दिख जाए वो प्रेजेंट इंडेफिनिट के रूल से लिखा गया है। तो एन ऑनेस्ट पर्सन ये हो गया सब्जेक्ट, कह रहा ऑलवेज हमेशा फॉलो, और ये अकेला इसीलिए फॉलोज हो गया। फॉलोज अनुसरण करता है द पैथ मतलब मार्ग ऑफ जस्टिस न्याय एंड ट्रुथ सच्चाई, वो न्याय और सच्चाई का मार्ग का अनुसरण करता है। फिर कह रहा है वह कभी किसी को धोखा नहीं देता है। He never deceives anyone, he never कभी नहीं। अब, अब धोखा देने की बात करते हैं, डिसीव, ही नेवर। अब यहां बात करते हैं वह कभी नहीं, अब नहीं कहाँ लग, जैसे वह कभी नहीं देता तो present indefinite do not does not कहाँ चला गया। लेकिन इसका रूल होता है मेरे लाला, अगर कभी नहीं आ गया ना तो do not does not did not was not were not ये सब गायब हो जाता है, सिर्फ यही लिखा जाता है, वो भी अब इसके रूल से लिखा जाएगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट के अफर्मेटिव के रूल से लिखा जाएगा, क्योंकि कभी नहीं हो गया। ही नेवर डिसीव्स, देखिए डिसीव्स हो गया, वह कभी नहीं धोता, धोखा देता है। <clears throat> डिसीव्स, ही नेवर डिसीव्स, वह कभी नहीं धोखा देता है एनीवन किसी को। धोना होना कहां से आ गया, <laughs> सॉरी। फिर कह रहा है ईमानदारी सच्चे सुख व शांति का स्रोत है। कह रहा है ईमानदारी, honesty is the source of true comfort and peace. ईमानदारी, ये देखिए किस रूल से लिखा गया मेरे लाला, ये लिखा गया है सिंपल प्रेजेंट से, क्योंकि इज लगा है लेकिन कोई भी आईएनजी वाला कोई भी काम नहीं दिख रहा है, इसीलिए आप ये सिंपल प्रेजेंट से लिखेंगे। कह रहा है ईमानदारी, honesty is the source of true comfort and peace.
ईमानदारी इज़ माने है सोर्स में स्रोत ऑफ़ ट्रू कंफर्ट, सच्चे सुख एंड पीस और शांति। ईमानदारी सच्चे सुख और शांति का स्रोत है। फिर कह रहा है, उसके लिए ईमानदारी ही सबसे उत्तम नीति है। उसके लिए कह रहा है फॉर हिम, उसके लिए honesty is the best policy. ईमानदारी ही सबसे उत्तम नीति है। ऑनेस्टी इज़ द, इज़ माने है द बेस्ट मीन्स अच्छी, उत्तम पॉलिसी मीन्स नीति, सबसे उत्तम नीति है ईमानदारी। ये चौथा नंबर, पाँचवें नंबर पे यहाँ है मेरे दोस्त, पांचवा सुन लीजिए। <clears throat> फिर यहाँ देखिए ध्यान से, ये रहा आपके सामने पांचवा, तो ध्यान सुनिएगा। कह रहा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है, नब्बे का निन्यानवे लिख लीजिए। फिर कह रहा भारत के लोग सरदार पटेल को भारत के लौह पुरुष की भांति जानते हैं। ये देखिए, कह रहा भारत के लोग सरदार पटेल को भारत के लौह पुरुष की भांति जानते हैं। अब यहाँ आपको ढूंढना है कौन, सबसे पहले सब्जेक्ट। सब्जेक्ट कैसे पता किया जाता है, तो आप ध्यान में रखिए, जो काम को करता वही है करता, और सब्जेक्ट मीन्स होता है हिंदी में करता। तो जो काम को करता वही है करता। तो कौन भारत, ऐसे पूछिए कैसे निकाला जाता है, जो मेन काम हो रहा है, मेन काम क्या हो रहा है, पहचानने वाला, भांति जानना, जानना। ऐसे पूछिए कौन जानता है, भारत के लोग, निकल गया, भारत के लोग कौन जानता है। तो सब्जेक्ट निकालने के लिए मेरे लाला याद रखिएगा, आपको जो काम हो रहा उसमें कौन लगा दीजिए, ऑब्जेक्ट निकालने के लिए जो काम हो रहा उसमें क्या या किसको लगा दीजिए, निकल जाएगा तुरंत। तो सब्जेक्ट सबसे पहले पता करते हैं, ये रहा भारत के लोग, the people of India, the people of India. अब जानते हैं तो हा और ता, कभी भी पूरा लाइन सॉल्व करने से पहले आपको क्या करना है, तीन चीजें देखना है मेरे लाला। लास्ट वाला पोर्शन ये देखो, ये देखो और पूरी लाइन देखो, तो ये बता देगा हमको क्या, टेंस बता देगा, ये बता देगा हमको काइंड बता देगा, पूरा लाइन बता देगा क्या, सेंटेंस बना बता देगा। टी के एस, टी के एस, टी का सुल्तान लगोटा तान, तीन ऐसा है ना ट्रिक, ये रटे रहिए। टी के एस तीन चीज देखिए, उसके बाद पूरा करिए, बिना ये तीन चीज देखे मत किया करिए कोई चीज। तो लास्ट में हमेशा ये तीन चीज देखिए, आपको पूरा बता दिया करेगा। तो हो गया। सबसे पहले आप देखते हैं the people of India, Bharat के लोग। अब कह रहा है, अब मेन काम, अब जो काम हो रहा है उसको लिखेंगे। कह रहा है नो, हम्म, नो जानते हैं, अब ज्यादा लोग हैं ना भारत के लोग, इसीलिए नो लिखा गया है। जानते हैं, क्या जानते हैं, हाँ क्या जानते हैं, सरदार पटेल, सरदार पटेल को जानते हैं as the iron man of India, लौह पुरुष के नाम से, एज मतलब के नाम से, मतलब के द्वारा, मतलब उन्हीं के जैसे, the iron man of India, as the iron man of India, Bharat के लौह पुरुष के नाम से जाने जाते हैं। भांति, एज मतलब भांति। फिर आगे बात करते हैं, कह रहा वे कुशल प्रशासक थे। कुशल मीन्स होता है भाई साहब बहुत ही अच्छे, प्रशासक मीन्स शासन करने वाले। कह रहा है he was an efficient administrator. He माने वह, वाज माने थे, एन माने एक, एफिशिएंट मतलब होता है कुशल, एडमिनिस्ट्रेशन माने प्रशासक, वे एक कुशल प्रशासक थे, एडमिनिस्ट्रेटर याद रखिएगा इसको, एडमिनिस्ट्रेटर कुशल प्रशासक थे। फिर कह रहा उनके पास सही व्यक्ति को सही पद पर चुनने की क्षमता थी। ही हैड द एबिलिटी, उनके पास योग्यता थी। और पास की मतलब अगर प्रेजेंट में पास की अंग्रेज़ी लिखना हो, जैसे उसके पास है तो हैज़ हैव लिख दिया जाता है। सब्जेक्ट अकेला हो तो हैज़ लिख दो, अगर सब्जेक्ट मतलब ज़्यादा लोग हैं तो वहाँ हैव लिख दो। और पास्ट में था कि अंग्रेज़ी हैड लिखा जाता है लाला। तो देखिए, उसके कह रहा है सही पद चुनने की क्षमता थी, उनके पास, और क्या है थी तो यहाँ का क्या लगाओगे? हैड, इसीलिए हैड लगा। ही हैड द एबिलिटी, उनके पास योग्यता थी टू चूज़ चूज़ जो चूज़ चुनने की द राइट पर्सन, कह रहा है सही व्यक्ति की इन द राइट पोजीशन, कह रहा है उनके पास सही व्यक्ति को सही पद पर चुनने की क्षमता थी। एबिलिटी मीन क्षमता होता है, राइट पोजीशन मतलब सही पद। कह रहा है दे मेड, उन्होंने बनाया। यहाँ ये पहले हिंदी पढ़ लीजिए। वे दृढ़ता से निर्णय लेते थे, वे दृढ़ता से निर्णय लेते थे। यहाँ ध्यान से देखिए कहाँ, they made decisions, they made, यहाँ देखिए गलत लिख दिया। वे दृढ़ता से निर्णय लेते थे, they made नहीं, यहाँ क्या रहेगा ही मेड, क्योंकि वो अकेले हैं ना इसीलिए। ही मेड, वे लेते थे डिसीजंस, वो निर्णय लेते थे किससे, वाइजली, दृढ़ता से, बुद्धिमत्ता से। वाइजली मीन्स बुद्धिमत्ता, दृढ़ता से, बुद्धिमानी से वे निर्णय लेते थे। हम्म ये मैड मतलब क्यों, क्योंकि ये प्रेजेंट, ये वो पास्ट परफेक्ट है, वो पास्ट इंडेफिनिट है, था और ये देखिए ता, तो था बता देगा ये पास्ट है, ता बता देगा इंडेफिनिट, पास्ट इंडेफिनिट। तो यहाँ पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव में लाला सेकेंड फॉर्म लगता है। क्या लगता है, सेकेंड फॉर्म। तो कुछ बच्चे जो भूल गए वो सब याद रखें। और ट्रांसलेशन आपको सिर्फ 20-30 मिनट में सिखाया नहीं जा सकता। अगर हाँ आप सीखना भी चाहते हैं ट्रिक के माध्यम से, आप लिखिए एस एच मौसी, वहां जाकर मिल सकता है मेरे लाल आपको। बाई वाहे बाई लिखिए Jafri sir S H Mausi trick translation, आप मिल जाएगा आपको। मौसी वाला ट्रांसलेशन लिख देंगे तब भी मिल जाएगा आपको। 20 मिनट में पूरा बताएं, दो पार्ट है 40 मिनट का, बीस एक बीस एक, आप देख लीजिए, काफी है आपको समझ में आएगा। फिर आगे बताते हैं। कह रहा Sardar Patel is the pride of our country, कह रहा है सरदार पटेल हमारे देश के गौरव हैं। सरदार पटेल इज़ माने है द प्राइड मतलब गौरव ऑफ our country, हमारे देश के सरदार पटेल गौरव हैं। तो ये रहा पूरा इंपॉर्टेंट पांच, जो कि काफी हेल्प मिलेगा आपको अगर आप ये सॉल्व कर लिए, याद कर लिए, जो भी करना हो आप कर लीजिए, काफी आपको हेल्प मिलेगा। और उसके अतिरिक्त भी आप रिपीट कर लें तो अच्छी बात है, क्योंकि टाइम आप हो चुका है, ज़्यादा हो गया है, तो ये भी नब्बे परसेंट चांस के अकॉर्डिंग है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए मेरे लाल, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, उसको दिमाग में बैठा लीजिए कि ईमानदारी वाला और लाल बहादुर शास्त्री वाला भी ऐसे, हाँ ये भी है। और उसके बाद है, हम्म, ये तो पढ़ा दिए हैं।
ईश्वर चंद्र विद्यासागर वाला है, इसमें से ये इंपॉर्टेंट है, बहुत सिंपल भी है, बहुत आरामदायक भी, इसको भी ज़रूर देख लीजिएगा, काफ़ी हेल्प मिलेगा आपको। हम्म बस। इलाहाबाद वाला तो बड़ा, इलाहाबाद वाला नहीं बताएँ क्या? इलाहाबाद एक ऐतिहासिक नगर, ये ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इलाहाबाद एक ऐतिहासिक नगर है। इलाहाबाद ऐतिहासिक, देखिए, Allahabad is an historical city, is माने है एन माने हिस्टोरिकल मीन्स ऐतिहासिक, सिटी मीन्स नगर, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, निन्यानवे परसेंट चांस लिख दीजिए। इलाहाबाद एक ऐतिहासिक नगर है, या कह रहा है यह शिक्षा का केंद्र है। It is मतलब यह, it is the centre of education, यह क्या है, सेंटर मीन्स होता है केंद्र, ऑफ एजुकेशन शिक्षा का या केंद्र है। यह उत्तर प्रदेश का उच्च न्याय, यहाँ उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय है। ध्यान सुनिए, कह रहा है यहाँ उत्तर प्रदेश का उच्च, देयर इज हाई कोर्ट. फिर यहाँ देयर क्यों लगा? क्योंकि यहाँ सिर्फ बताया जा रहा है, कोई काम हो नहीं रहा है। देयर इज हाई कोर्ट, जैसे कहा गया क्लास में 20 स्टूडेंट हैं, हैं है ना, बस कुछ कर नहीं रहे हैं, तो there is 20 students in the class ये लिखेंगे। लेकिन अगर बात किया जाए कि 20 स्टूडेंट बैठे हैं तब वहां काम हो रहा है लाला, तब वहां देर नहीं लगाएंगे, लिखेंगे the 20 students are sitting in the class. अगर ऐसा कर देंगे तब आप सही रहेगा, नहीं तो गलत हो जाएगा। फिर बात करते हैं आगे, फिर कह रहा है उच्च न्यायालय, ये तो आप देख लिए, there is high court of UP, यहाँ उच्च न्यायालय है। द गंगा, कह रहा है गंगा और यमुना नदियां यहाँ मिलती हैं, कह रहा है the Ganga and Yamuna rivers, नदियां मीट मतलब मिलती हैं, हेयर, ये कुछ बच्चे क्या करते हैं मीट का spelling M E A T कर देते हैं, वो हो जाएगा गोश। बताओ गोश नहीं, ये मीट मीन्स मिलना। गंगा और यमुना रिवर्स नदियां मीट हेयर यहाँ मिलती हैं। यहाँ मीट लिखना क्यों? क्योंकि गंगा और यमुना जो है वो दो हो गए, और जब सब्जेक्ट्स प्लूरल हो जाते हैं, बहुवचन हो जाता है, तो लाला क्या लिखा जाता है, सब प्रेजेंट इंडिफिनिट है ना, हा और ता, तो ये सिर्फ लिखा जाता है, मतलब कि इसमें यस यस नहीं लगाया जाता वर्ब में, जो मेन वर्ब रहता है उसमें यस यस नहीं लगाते हैं। फिर हो गया ये कंप्लीमेंट लास्ट में हेयर मतलब यहाँ हो गया बस। तो आपको कैसा लगा आप जरूर कमेंट में लिखें और बताएं। मैं Jafri sir, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय हिंद। लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें मेरे दोस्त, ताकि उनको भी हेल्प मिले, और हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर जरूर करें। जय हिंद, जय हिंद।